कनेक्शन काटनी की नाम पर की अवैदू का ही ऐसा ही मामला एक संभल ब्लॉक के गाम ततार पर मुझरा का मामला सामने आया है आपको बता दे की बिजली विभाग पर बड़ा आरूप लगाया है गाम की महिला का कहना है की कनेक्शन काटनी की नाम से डरा धंका कर किसी से 500, किसी से 200, किसी से 2000 रुपे की अवैद वसूली की है बिजली घर बराही के करमचारियों दिनेश लाइनमैन प्रदीप विद्यूत नोडल अधिकारी नितिन लाइनमैन पर बड़ा आरोप लगा है और आरोप उन पर यह भी है की बिजली चोरी पकड़ने के बाद पैसे ले देकर रफा दफा कर देती हैं योगी सरकार भली सकती से कदम उठा रही हो लेकिन उन्हीं के कुछ करमचारी रिश्वत खोरी से बाश नहीं आ रही है अब देखना यह है कि इस अवैद वुभाही की मामली में प्रशाशन क्या कारवाही करता है रिपोर्ट शिवा सक्सायना क्या रगए हैं वह देखनेक बती मांखें वाको उसकी पुर्टीक बतीले bands जब जादा मांग रहे हैं जब बात हुई फिर है तो यार रुपर लेगे तुमसे क्या कह रहे है तुमसे? कड़ने कट रहे हैं जांगे? जो सो रुप है वह बजली भाग वाले क्या रहे हैं तुमसे? तुम से पैसे ले ले अच्छा क्या रहे तुम से बिजली काट जांगे अच्छा क्या पर ले गए तुम से दोसर रुप्या विश्ट वन ना अच्छा धम दोसर लाओ धंकी दे रहे तुम अच्छा काओं का कोई था अपने साथ अच्छा से पटर भी या था थे पटर दोसर रुप्या एक हजार मांग रहा तुम ने दोसर रुप्याइब ना तो धमकी दे रहे बढ़ी काट देंगें अच्छा कर से आए अच्छा कर देंगें